हाई गाईज वेलकम टू शुश्मारियल लाइफ तो देखिए मैं हूँ आज अलीगड के सेंटर पॉइंट पे सेंटर पॉइंट पर ही टीकराम मंदिर भी है और ये सेंटर पॉइंट का एक समध रोड वाला रास्ता है और ये फ्लेग लगा वहाद था बड़ा सा मैं आ जान से देखिए आप कितनी सुन्दर शभी है इसे देखके मन प्रसंद हो जाता है और यहां होता रहता है हर शाम के टाइम पर रामाइड का पाट सब लोग बैठते हैं बड़े-बड़े लोग हैं ये और सब लोग बैठके रामाइड पढ़ते हैं और रामाइड मैस की ब हो तो वो लोग डीकरा मंदर में आए और यहां पर दो घंटे यह रामाज का पाठ होतब है तो पांच से छहक होता शैद डुगंटे नहीं एगंगे पेसे और उसमें रामाजanding पार्ट में जरूर शामिल हो यह मुझे बहुत सुकुन मिलता है यहां बैठती हुआ के मुझे बहुत अच्छा लगता है और यह हैं बीच में हमारे राजु पंडची तो यह रामायड पढ़के और उसकी ब्याक्षा करके बता रहे हैं सबकी अपनी अपनी तरीका होता है ब तरह से बना हुआ है यह देखिए बहुत खुबसूरत मंदिर है और बहुत प्राचीन है बताते हैं टीकराम कोई स्टेट्ची है और वो टीकराम उनका नाम था उनी के नाम से यह मंदिर बना हुआ है बहुत खुबसूरत मंदिर है आप आएंगे तो बहुत खुशी और मंदिर में आके एक दम संतुस्टी सी मिलती है वो थोड़ा सुकून जो होता है वो मिलता है तो आप लोग जरूर आईए ठीकरा मंदिर में अलीगण इतना बड़ा प्रांगड है यहां का कि यह देखिए एक तो खुबसूरती तूसरा इतना प्रांगड सुन्दर है यहां का जरौ है? और इतना सुन्दर प्रांगड है और इतना बड़ा है कि यहां पर देखिए हनुमांजी का मंदर हो रहा dibuj एक बड़ा सीतराम जी को मंदर के भी मैं आपको दर्शन कराते हूं चलिए चलते हैं बहुत सुन्दर कारी करी है इसकीм इसके पत्थर में और बहुत ही खुब्सूरत बना हुआ है यह देखिए यह है हनुमान जी का मंदिर और यह है हनुमान जी के दर्शन और इसी में शिब परिवार भी है यहां लोग दर्शन करने आते हैं बहुत अच्छा लगता है अंदर पुझापाट होती रहती है यह अंदर गई और यहां आके शिब जी पर जल चड़ाया है हमने और इतनी मतलब मैं बता नहीं सकते हूँ कितना मुझको सुकून मिलता है इस मंदिर में आके बहुत सावन के महिने में जल खूब चड़ाना चाहिए शुब जी पर तो आपको भी दर्शन हो गए ना अब चलते हैं बापस आपको पता है सेंटर पॉइंट क्यों है यह किसी टाइम पर यह सेंटर पॉइंट था अलीगड का बिल्कुल बीच में पढ़ता था लेकिन अब तो आगे पीछे बहुत अलीगड बढ़ चुका है सेंटर पॉइंट पर लगा हुआ भारत मता का जंडा तो चलिए फिर मिलेंगे जैशियराम रादे रादे अरे हां भूलिये मत जरूर आईए दर्शन करने सावन के महिने में ही आईए देखिए हरी-हरी पोशाक पहने हुए सितराम जी तो भूलेगा मत जरूर आईए टीकराम मंदर के दर्शन करने हैं